जंगली रमी आप में अगर आप खेलते हैं और बैट वगर लगाते हैं तो आपको ये पता हुगा कि यहाँ पर आपको कोई भी पॉर्मनेंट अकाउंट डिलेट करने का उप्सन नहीं मिलता है मतलब आप अपना अकाउंट पॉर्मनेंट डिलेट नहीं कर पाते हैं वेल मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप डिलिट कर सकते हैं बट यहाँ पर आपको यह सारी चाहिए देखने को नहीं मिलती है तो इसके लिए क्या करना है आपको सबसे पहले यह अपने प्रोफाइल पे जाना है प्रोफाइल में जाने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ से लॉग आउट कर लेना है तो यहाँ से आप लॉग आउट कर लेजी और यह से ओर यहाँ पर आपस पर क्लिक कर लेना है यह जो आप देख पा रहे हैं यह इस पर आपको क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद आप लोग आउट हो जाओगे लोग आउट हो जाने के बाद यहां से आप बहार आजाए ठीक है बहार आने के बाद आपको सबसे पहले यह जो अप्लिकेशन है जंगली रमी का उस पर आपको tap and hold करना है और app info पे चले जाना है बहुत सारे application में बहुत सारे mobile में यह options आपको नहीं मिलते हैं तो वहाँ पर आप यहां कैसे जा सकते हैं उसके लिए आपको सबसे पहले setting में चले जाना है setting में जाने के बाद यहां पर आपको application पर चले जाना है एप मेनेजमेंट उसके बाद एप लिस्ट पे चले जाना है और फिर यहां से आपको अपना एप्लिकेशन सर्च कर लेना है जैसे कि यह जंगली रहें तो आप वहीं options पे चले आएंगे और फिर यहां से आपको क्या करना है सबसे पहले permission में जाना है और सारे permission को जो allow है permission उसको आपको not allow कर देना है जैसे कि माल लीजिए सारे application यह permission मेरे allowed रहते तो मैं उसको allow नहीं करता ठीक है जैसे यहां पर not allowed पहले से लिखा हुआ है क्योंकि मैंने पहले से allow नहीं किया हुआ था जो पता था कि मैं एक दिन इसको uninstall करने वाला हुआ हूँ इसलिए मैंने नहीं किया था तो उसके बाद फिर यहां से आपको back चले आना है और उसके बाद फिर यहां पर आपको चले जाना है storage usage में यहां जाने के बाद सबसे पहले आपको clear catches करना है और फिर clear data कर लेना है और इस तरह से आप permanently आपने अकाउंट को delete कर सकते हैं उमीद करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आये होगी पसंद आया तो प्लीज वीडियो को like कीजिए share कीजिए और इस तरह की कि और वी वीडियो के लिए चानल को subscribe कर लेजे